नमस्कार दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी FACE TO FACE लेकर हाजिर हूँ मैं हकीकत कादयान और आज हमारे साथ खास मेहमान हैं Haryana के मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा। हुड्डा साहब, स्वागत है Haryana News में आपका।
धन्यवाद।
सर, आपको नौ साल हो चुके हैं कार्यकाल आपका जो हो चुका है, अब तक की क्या बड़ी उपलब्धियाँ रही हैं आपके कार्यकाल के दौरान सरकार की?
नहीं, हमारे तो हर क्षेत्र में, चाहे वो कृषि क्षेत्र है, चाहे शिक्षा क्षेत्र है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र है, हर क्षेत्र में बड़ी तेज़ी से Haryana ने विकास किया है। जो प्रति व्यक्ति निवेश में चौदहवें नंबर पे था 2005 में, आज नंबर एक पे पहुँचा है। चाहे सामाजिक सुरक्षा का मामला है, अलग-अलग जो है ना उसमें किया है, और चाहे ग्रोथ का मामला है, चाहे प्लान्ड बजट का मामला है। प्लान्ड बजट मान लो 2005 में तेईस सौ करोड़ था, आज बत्तीस हज़ार करोड़ पहुँचा हुआ है। तो इस किस्म से
तो सर, क्या कुछ मुद्दे रहेंगे अब की बार चुनाव के अंदर आप जाने वाले हैं, क्या कुछ मुद्दे रहेंगे Haryana के अंदर चुनाव को लेकर? क्योंकि स्टार प्रचारक जो हैं आप लगातार चुनावी यात्राएँ भी कर रहे हैं, आपका जो रोड शो भी चल रहा है, तो क्या कुछ मुद्दे हैं जिनको लेकर आप जनता में जा रहे हैं?
नहीं, जो पार्टी की या सरकार की नीतियाँ हैं, जो डिलीवरी हुई है, जो जिस आदमी के लिए जो पॉलिसी बनाई है उस तक वो सुविधा पहुंचाई है, वो लेके जा रहे हैं हम कि आम आदमी का एक माहौल पैदा किया हमने, सुरक्षा का माहौल पैदा किया है। जब हमारी सरकार आई उस समय एक भय का जो माहौल था, हर व्यक्ति के दिल में भय था, चाहे व्यापारी था, चाहे किसान था, चाहे वो था, सब जो है भय के वातावरण में रह रहे थे और वो भय मुक्त किया है और सब अपना आराम से सब अपना व्यापारी व्यापार कर रहा है, किसानी किसान किसानी कर रहा है, जो कर्मचारी वो कर्म अपनी वो नौकरी कर रहा है, सब अब आराम से।
तो सर, ऐसे कौन से जो प्रोजेक्ट हैं जो अधूरे रह गए हैं जो अगले पाँच साल में पूरे होने वाले हैं?
नहीं, एक तो ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है और तो बिजली की तो हमारे सारे प्लांट बन चुके हैं, और जैसे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उनका स्ट्रक्चर अभी खड़ा करना शुरू हुआ है।
जी।
राजीव गांधी एजुकेशन सिटी जो है वो जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट है वो भी चार पाँच साल में पूरा होगा।
जी।
इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं। बाकी पूरा तो कभी भी विकास कभी एंड नहीं होता है, विकास तो एवर वो चलता रहता है।
जी।
एक हो गया फिर उससे फालतू काम हो गया, पहले थोड़ा हुआ फिर और हुआ, फिर और हुआ, फिर और हुआ।
जी।
जो विकसित से विकसित देश हैं उनमें भी विकास नहीं रुकता। There is always scope for improvement. Improvement की गुंजाइश होती है और हमने किया भी है। जैसे कोई एक पॉलिसी की पॉलिसी करी, लैंड एक्विजिशन की पॉलिसी बनाई, उसमें ज़रूरत पड़ी, ज़रूरत के अनुसार जो है इम्प्रूवमेंट करते रहे, तो हर उसमें इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होती है।
जी।
तो तजुर्बे से इम्प्रूवमेंट भी हो जाती है। और एक आदमी सुखी हो समृद्ध हो, शिक्षित हो, ये हमारा है, उस उस पर निरंतर हम करते रहेंगे।
तो सर प्रदेश को आप कितने मार्किंग के अंदर, जैसे गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, जो पीएम पद के कैंडिडेट भी हैं बीजेपी के, वो लगातार कहते हैं गुजरात की छवि दिखाते हैं कि गुजरात देश के अंदर सबसे आगे है, जबकि आपकी जो कंपेन है वो नंबर वन Haryana की है। आप Haryana को कहाँ देखते हैं?
देखिए, गुजरात का विकास हो, बंगाल का हो, पंजाब का हो, कहीं का भी विकास हो, वो मेरे को खुशी है, क्योंकि वो हिंदुस्तान का एक अंग है। और मैं एक नेशनलिस्ट परिवार में पैदा हुआ हूँ, एक स्वतंत्र सेनानी के घर में पैदा हुआ हूँ, जिन्होंने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी।
जी।
वो एक स्टेट के लिए नहीं लड़े, वो पूरे देश की आज़ादी की लड़ाई लड़े।
बिल्कुल।
तो देश में कहीं भी विकास होता है, उस बात की खुशी होती है। लेकिन किस प्रदेश में कितना विकास हुआ, उसके पैरामीटर होते हैं। बेसिक पैरामीटर चार होते हैं कि प्रति व्यक्ति आय कितनी है प्रदेश की, प्रति व्यक्ति निवेश कितना है, प्रति व्यक्ति जो बजट, प्लान्ड बजट जो है वो प्रति व्यक्ति कितना व्यय खर्च किया है, चौथा उसकी रिसोर्सेज मोबिलाइजेशन में कितनी इम्प्रूवमेंट है।
जी। जी।
रिसोर्सेज ही नहीं हो आपके इम्प्रूव होंगे तो आप आगे कहाँ जाएंगे।
जी।
तो ये आपके सामने इन चारों पैरामीटर में Haryana आज देश में सबसे मतलब टॉप स्टेट्स में है।
सर अगर बात की जाए चुनाव प्रचार की, आप लगातार चुनाव प्रचार के अंदर चुनावी दौरे कर रहे हैं और अगर बात करें दीपेंद्र सिंह हुड्डा की, तो लगातार कमर में दर्द होने की वजह से वो अपने क्षेत्र में नहीं जा पा रहे हैं, क्षेत्र के लोग ही उनके चुनाव प्रचार की कमांड जो है वो संभाले हुए हैं। क्या आपको नहीं लगता कि आप दीपेंद्र जी के लिए पूरा वक्त नहीं निकाल पा रहे हैं इस चुनाव की बड़ी जिम्मेदारी की वजह से?
नहीं, वो तो देखो, उसने नौ साल मेहनत की है और लोग इस बात को समझते हैं। लोगों ने ही चुनाव, वहाँ के लोग ही चुनाव लड़ रहे हैं उनका।
नहीं तो जो पूरी जिम्मेदारी है, क्योंकि आप एक पिता हैं और उम्मीद आपसे भी की जाती है, लेकिन पूरे स्टेट की जिम्मेदारी अब आपके ऊपर है।
नहीं, मेरे को वहाँ के लोगों पे विश्वास है, वो कर रहे हैं। मेरे को अपने Haryana के लोगों पे विश्वास है और दीपेंद्र का मैं समझता हूँ ये तो वो ऐसी स्थिति होगी, डॉक्टर ने बेड रेस्ट बता रखा है, ये तो रुकने वाला था नहीं तो अब, लेकिन लोग इस बात को कर रहे हैं।
जी।
लोग ही आके कहते हैं भाई इनको अब, अब जो डॉक्टर जो एडवाइस करे वो करें, चुनाव हम लड़ेंगे।
तो सर आगे Haryana के अलावा आप कहाँ कहाँ दौरे करने वाले हैं, कांग्रेस के लिए कहाँ कहाँ चुनाव प्रचार?
नहीं, मैं गया था, उत्तर प्रदेश भी गया था और फिर आगे जहाँ पे भी पार्टी भेजेगी वहाँ जाएंगे।
सर आपकी जो छवि है एक किसान नेता के रूप के अंदर फिलहाल जो है तौर पर प्रोजेक्ट की जा रही है, आप क्या मानते हैं?
प्रोजेक्ट का मतलब मैं तो किसान, किसान का बेटा हूँ, किस किसान का
सर आप किसान नेता, आप किसान के बेटे हैं, लेकिन ओवरऑल नेशनल लेवल के ऊपर आपको एक किसान नेता के तौर के ऊपर जो आपको दिखाया जा रहा है, कहाँ?
नहीं, किसान का बेटा हूँ, किसान के हित की बात करता हूँ। चाहे मैं पार्लियामेंट में था, चाहे असेंबली में था, चाहे विपक्ष में था, चाहे सत्ता में हूँ, किसान के हक हकूक़ की बात करता हूँ और किसान के बहबूदी की बात करता हूँ, उसी की वकालत करता हूँ।
सर, लगातार कुछ लोग जो हैं वो प्रदेश के अंदर भेदभाव लगाते रहते हैं कि विकास जो है वो समान रूप से नहीं हुआ, ऐसा क्यों है? क्या कुछ बातें हैं ऐसी कि जिसकी वजह से कहा जाता है कि सारा विकास रोहतक तक केंद्रित है?
नहीं, उन, उनके पास जो ऐसा लगाते हैं उनके पास आ, कोई मुद्दा नहीं है, आधारहीन बात है।
जी।
विकास तो पूरे प्रदेश का हुआ है। आप शिक्षा में लगा लो, पंचकुला से शुरू हो जाओ, निफ्टम पंचकुला में है, national institute of design Kurukshetra में है, कल्पना मेडिकल कॉलेज करनाल में लगाया है, राजीव गांधी एजुकेशन सिटी और महिला यूनिवर्सिटी ये सब सोनीपत में है।
जी।
वहाँ फरीदाबाद में वाईएमसी की यूनिवर्सिटी बनाई है, मेडिकल कॉलेज बन रहा है, मेवात में मेडिकल कॉलेज बनाया है, गुड़गांव में पहली डिफेंस यूनिवर्सिटी बनी है, रेवाड़ी में यूनिवर्सिटी बनाई है, भिवानी में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनाई है, हिसार में लाला लाजपत राय के नाम से एनिमल साइंसेज की यूनिवर्सिटी बनाई है और रोहतक में एम्स बनाया है, न झज्जर में एम्स बनाया है, रोहतक में मेडिकल यूनिवर्सिटी बनाई है।
जी।
इस प्रकार से ये आईआईटी की एक्सटेंशन झज्जर में आ रही है, एक आईआईटी की एक्सटेंशन सोनीपत में आ रही है, निफ्टम सोनीपत में है। इस प्रकार से हर प्रदेश के हर कोने में विकास हुआ है और जो है चाहे वो सड़क का काम है। अब देखिए ना, विकास का मतलब ये है, उन्नीस सौ छियासठ में Haryana बना, 2005 तक कुल 16 ओवर ब्रिज बने और हमारे कार्यकाल में 31 बन चुके हैं और इतने ही निर्माण दिए, बत्तीस के करीब अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो 60 से ज़्यादा बने हैं।
जी। बिल्कुल।
तो कहाँ तो इतने साल, 40 साल, कहाँ हमारे को 9 साल हुए हैं। इसी प्रकार से रेलवे लाइन का है, पूरे छियासठ के बाद से लेके 2005 तक केवल रोहतक से भिवानी की लाइन बिछी।
जी।
अब यहाँ से रिवाड़ी से वाया झज्जर रोहतक प्री कंप्लीट हो गई है, चालू हो गई है।
जी।
एक सोनीपत से वाया गोहाना टू जींद वो चल रही है और ये महम से होते हुए हांसी होते हुए हिसार, ताकि दिल्ली से सीधा कनेक्ट हो जाए, वो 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 बन रही है।
जी बिल्कुल, मेवात के लिए भी एक रेल लाइन आ रही है।
मेवात में रेल लाइन मंजूर हुई है। एक अम्बाला में, यमुनानगर में रेल लाइन मंजूर हुई है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर का है, चाहे यूनिवर्सिटीज़ का है, चाहे गवर्नमेंट कॉलेजेस का है, जितने गवर्नमेंट कॉलेज हमारे से पहले जो ओम प्रकाश चौटाला जी की सरकार थी, तो जितने गवर्नमेंट कॉलेज उन्होंने अपने पूरे टेन्योर में बनाए, उतने हमने हर साल बनाए हैं।
जी। जी।
तो इस प्रकार से काफ़ी हर जगह मतलब समान विकास हुआ है। अगर ओल्ड एज पेंशन एक हज़ार रुपये हम देते हैं, वो तो सबको मिलती है, पूरे प्रदेश को मिलती है।
जी।
या शेड्यूल कास्ट जो के बच्चे हैं या बैकवर्ड क्लास ए के हैं या बीपीएल के हैं, उनको अगर हम स्कॉलरशिप देते हैं पहली जमात से, तो पूरे प्रदेश को मिलता है।
जी।
कोई भी हो, पूरा इंक्लूसिव डेवलपमेंट हुई है स्टेट की।
सर, हर ओर विकास हुआ है, लेकिन एक और चीज़ जो है कि राव इंद्रजीत की अगर बात करें, वो लगातार दक्षिणी Haryana के साथ भेदभाव की, जैसे आपने बताया कि वहाँ भी कई प्रोजेक्ट आए हैं, वो भेदभाव के इल्ज़ाम लगाकर और पार्टी से अलग हो गए या बीजेपी से जो है चुनाव लड़ रहे हैं, कितना असर पड़ने वाला है Haryana में इस चीज़ के?
ऐसा है ये बात जो है ना, जब तक वो केंद्र में मंत्री थे जब तक तो कोई भेदभाव था नहीं।
जी।
अब वो मंत्री बनाना बनाना केंद्र सरकार का काम है, उसके बाद उनको भेदभाव की बात याद आई। अब हालांकि मैं समझता हूँ जितना लोग तो कहते हैं, मैं तो गाजियाबाद गया था, वहाँ के तो जो कैंडिडेट हैं आम आदमी पार्टी की, वो कह रहे हैं मेरे को जिताओ हम गुड़गांवा बना देंगे।
जी।
अभी गुड़गांवा इतना विकसित है तो इंद्रजीत कहें वो दक्षिण Haryana सेंट्रल यूनिवर्सिटी महेंद्रगढ़ में बन रही है, रेवाड़ी में यूनिवर्सिटी बन गई, गुड़गांव में नेशनल मतलब नेशनल पहली एक डिफेंस बनी यूनिवर्सिटी बनी, वो बन रही है, मेवात में मेडिकल कॉलेज बन गया।
बिल्कुल सही है। जी।
अब समझ में नहीं आता और विकास की चीज़ का नाम है। आज गुड़गांव में विकास जिस हिसाब से हो रहा है, प्रॉक्सिमिटी है दिल्ली के साथ हो रहा है, मेट्रो गई है गुड़गांव में गई है, देश की पहली रैपिड मेट्रो शुरू हुई है वो गुड़गांव में हुई है। तो ये विकास तो इसी चीज़ का नाम है।
सर, एक नई नवेली पार्टी बनी आम आदमी पार्टी, दिल्ली में सरकार बनती है, उसके बाद सरकार गिर जाती है। अपने लोकसभा चुनावों की शुरुआत वो करते हैं रोहतक से। कितना असर मानते हैं आम आदमी पार्टी का Haryana में?
देखो, अभी तक तो कोई उनकी उपस्थिति कोई नोटेबल उपस्थिति, बाकी पार्टी है, वोट मिलेंगी उनको भी, थोड़ी बहुत मिलेंगी।
ये तो कितना असर दिखा पाएगी, क्योंकि दिल्ली का सटा हुआ एरिया है Haryana और बिल्कुल काफ़ी लोग लगातार आते जाते भी रहते हैं। कितना असर शहरी पार्टी मानते हैं इसे, ग्रामीण पार्टी मानते हैं, क्या कुछ क्या असर दिखा पाएगी? क्योंकि सबसे पहले वो रोहतक के अंदर एक रैली करते हैं, वहाँ गरजते हैं, काफ़ी भीड़ दिखाते हैं, वहाँ उनके खिलाफ प्रदर्शन भी होता है, लेकिन क्या कर पाएगी आम आदमी पार्टी का क्या वजूद रहेगा Haryana में?
नहीं, मैंने बताया ना आपको, कोई खास मतलब मैं नहीं समझता कोई खास उपस्थिति वो अपनी दायर कर पाएंगे। बाकी वोट है, वोट थोड़ी बहुत मिलेंगी, सभी सभी इंडिपेंडेंट खड़े होते हैं उनको भी मिलती है।
सर, अभी अरविंद केजरीवाल के ऊपर हमला हुआ, किरण चौधरी के ऊपर हमला हुआ, क्या मानते हैं किस तरह से जा रही है ये जो फिलहाल जो इस तरह की जो घटनाएं हैं वो?
नहीं, ये इस किस्म की हरकत तो इस इस किस्म की हरकत तो निंदनीय है, लेकिन इस किस्म का माहौल पैदा करने में भी मतलब मैं समझता हूँ किसी न किसी का जो अराजकता को बढ़ावा नहीं देना चाहिए किसी को भी, वो देश के हित में नहीं है। ये अराजकता की एक वो है।
मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ बातचीत का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद जल्द लौटेंगे। देखते रहिए Haryana News.